Hey guys, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ अगर हम बात करें elon musk की तो अपने आप में एक रेवोल्यूशनरी एंटरप्रेन्योर हैं। उनके काफ़ी बड़े सपने हैं ह्यूमैनिटी को लेकर। वो चाहते हैं कि मार्स को कॉलोनाइज किया जाए और कई और उनके बहुत बड़े आइडियाज़ हैं। और आपको याद होगा कि 2018 में इन्होंने अपनी एक कार को लॉन्च किया था इनटू आउटर space. यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है यहाँ पर टेस्ला रोडस्टर, ये elon musk की गाड़ी है और बिल्कुल आज के समय ये भी सन को ऑर्बिट कर रही है along with all the planets. और इस गाड़ी को elon musk ने बस लॉन्च किया था अपने शौक के लिए, अपनी एंटरटेनमेंट के लिए और ऑफ कोर्स पब्लिसिटी के लिए भी। मगर ये सब ये कर पाए थे spacex की वजह से। spacex एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एसेट है आज के समय elon musk का। spacex के जरिए elon musk चाहे तो बहुत सी सैटेलाइट्स, बहुत सी ऑब्जेक्ट्स लॉन्च कर सकते हैं space में। तो spacex का यूज करके elon musk चाहते हैं कि in the future planet earth में कोई ह्यूमन बीइंग कहीं भी हो, किसी भी कोने में हो, उसे सैटेलाइट internet हम प्रोवाइड कर सकें। तो डिस्कस करते हैं starlink के बारे में, starlink क्या है और elon musk ने रिसेंटली india के बारे में क्या अनाउंसमेंट करी है और कब ये इंडियन मार्केट में एंटर करेंगे विद his satellites. सो बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, आप UPSC की प्रिपरेशन कर सकते हैं प्रॉपरली घर बैठे कहीं भी विद Unacademy's UPSC course. Unacademy की वेबसाइट पे जाओ या फिर इनकी जो ऐप है Unacademy ऐप, ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे क्लिक करिए UPSC गेट Subscription और आपके सामने दो ऑप्शन आएगी, plus iconic, go for the iconic course, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलती है live classes from India's best educators, live test, quiz, mains question answer practice, personal coach, study planner. तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं और फिर यहाँ पे आपको दिखेगा प्राइस 69,500। ये प्राइस पे करने की आवश्यकता है नहीं। सिंपली यहाँ पर एक कोड डाल दीजिए PD10, यहाँ पे आपको बस टाइप करना है, अप्लाई करिए and instantly almost 7000 rupees off. और ये कोर्स आप परचेज कर सकते हैं for just 62,500। Use the discount code और इस दिवाली, इस फेस्टिव ईयर स्टार्ट करिए something new in your life. Hit the Unacademy cracking 6। और एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूंगा कि इसरो की एस्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? डेट, ईयर आपके सामने, ऑप्शंस आपके सामने है। नीचे कमेंट सेक्शन में इसको अटेम्प्ट करिए, सही आंसर मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वीडियो के एंड में। नाउ सैटेलाइट internet अपने आप में एक रेवोल्यूशनरी आइडिया है, दुनिया भर में ये लाइफ चेंज कर रहा है। अगर मान लीजिए एक व्यक्ति है, एक काफ़ी रिमोट एरिया में रहता है, अरुणाचल प्रदेश के, लद्दाख के, और वहाँ पे internet एक्सेस अभी तक नहीं पहुँचा, तो उसके लिए एक ऑप्शन है सैटेलाइट internet. ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि आज के समय ऑलमोस्ट 1000, मोस्ट प्रॉब्ली 1000 से ऊपर सैटेलाइट्स वेरियस कंट्रीज लॉन्च कर चुकी हैं इनटू space और दुनिया भर में लोग इस internet का फायदा उठा रहे हैं। india में अगर हम देखें तो रिसेंटली कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। भारत सरकार ने डिसाइड किया है कि गलवान वैली के आसपास जो पंचायत है, जो गांव है, वहां पर इसरो प्रोवाइड करेगा high speed internet with satellites. और Galwan valley by the way आप सबको पता होगा यहाँ पे आपको मिलेगी लद्दाख में। तो गलवान वैली की तरह india में अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम के आसपास और इवन मैं कहूँगा उत्तराखंड का जो नॉर्दर्न एरिया है वहाँ पर वेरियस लोकेशंस हैं जहां पर अभी भी internet पहुंचा है नहीं, और सरकार का प्लान है कि आने वाले कुछ साल में ये 5000 रिमोट विलेजेस को internet प्रोवाइड करेंगे थ्रू सैटेलाइट। इसके लिए एक कंपनी के साथ टाई अप भी हो चुका है, कंपनी का नाम है ह्यूज india. ये वैसे कंपनी एक ग्लोबल कंपनी है, इसका नाम है ह्यूज नेटवर्क, जो इनकी इंडियन सब्सिडरी है इसका नाम है ह्यूज india. ये आने वाले कुछ सालों में क्या करेंगे कि इसरो की जो दो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जी सैट नाइनटीन और जी सैट इलेवन, इसका यूज करके पंद्रह स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को ये प्रोवाइड करेंगे internet. इसमें शामिल होंगी लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर, झारखंड, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, ये सब स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज। और बाय the way बिल्कुल ये भारत नेट प्रोजेक्ट के अंडर ही हम कर रहे हैं। इसके अंडर आपको पता होगा कि कई कॉन्ट्रैक्ट्स बांटे हैं भारत ब्रॉडबैंड निगम लिमिटेड ने, तो एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है ह्यूज india को टू प्रोवाइड सैटेलाइट internet. अच्छा, स्पीड क्या आएगी इस internet की? देखिए, बताया जा रहा है कि दो एम बी पी एस से लेकर बीस एम बी पी एस के आसपास की स्पीड आएगी 2.5 लाख ग्राम पंचायत को ऑल ओवर india. नाउ बड़े शहरों से आप अगर कंपेयर करोगे तो ये स्पीड इतनी इंप्रेसिव है नहीं, मगर फिर भी जहां पे internet है ही नहीं वहां पे अगर मान लो कि 10 एम बी पी एस की स्पीड भी आती है तो that is some development. Now ये तो हमने बात करी है भारत नेट की, मगर अब फॉरेन कंपनीज हैं वो भी आई कर रही हैं आज के समय हमारे प्यारे भारत की मार्केट, क्योंकि बहुत बड़ी आबादी है, कई एरियाज हैं india में वहाँ पे internet पहुंचा नहीं है, तो सैटेलाइट internet की डिमांड india में बहुत बड़ी है। और इसी डिमांड को पूरा करने के लिए elon musk ने यहाँ पर यह कहा है कि 2021 में इन द मिड ऑफ 2021 ये इंडियन मार्केट में एंटर करेंगे अगर इनको मिल जाती है रेगुलेटरी अप्रूवल, जो मोस्ट प्रॉब्ली मिली जाएगी इनको 2021 के अंत में, या फिर हो सकता है कि 2022 की शुरुआत में ये india में भी सैटेलाइट internet प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे। अब क्वेश्चन यहाँ पे ऑब्वियसली ये आता है कि spacex का जो starlink है इसकी कॉस्ट क्या होगी और यहाँ पे स्पीड क्या मिलेगी। देखो, जो भारत नेट के अंडर ह्यूज india internet प्रोवाइड करेगा उसकी कॉस्ट के बारे में अभी के लिए जीरो इन्फॉर्मेशन है, कुछ भी उन्होंने कॉस्ट के बारे में कहा नहीं है, स्पीड के बारे में उन्होंने बताया है। मगर spacex की कॉस्ट के बारे में हमें यह बताया कि यूएस में इसका पूरा जो इक्विपमेंट है ये कॉस्ट करता है पैंतीस हजार रुपये, मतलब कि रफली four ninety nine US dollars. अब इक्विपमेंट क्यों चाहिए? क्या सीधा मोबाइल में internet नहीं आता सैटेलाइट का? तो बिल्कुल भी नहीं। आपको अगर मान लो ये internet यूज करना है तो आपको एक किट खरीदनी होगी फ्रॉम starlink, और उस किट में एक डिश मिलता है, एक राउटर मिलता है, कुछ और वहां पे इक्विपमेंट होते हैं, और फिर आप पूरे एक घर को कनेक्ट कर सकते हैं विद द internet. तो जो ये किट है वही करीब पैंतीस हजार के आसपास आएगी, और उसके बाद मंथली चार्जेस आपको और पे करने होंगे। यूएस के प्राइसेस जो हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, वो है मंथली seven thousand five hundred rupees के आसपास। नाउ india में क्या ये प्राइस कुछ रिड्यूस करेंगे या नहीं करेंगे वो हमको देखना होगा 2021 में। मगर starlink की देखो खासियत ये है कि स्पीड जो internet की ये काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं। इन्होंने अब तक 900 के आसपास सैटेलाइट्स लॉन्च कर दी अंतरिक्ष में, और यूएस में जो स्पीड लोगों को मिल रही है अभी के लिए किट यूज करने के बाद ये है बिटवीन 50 एमबीपीएस।
to 150 Mbps, जो काफ़ी इंप्रेसिव है। इवन दिल्ली मुंबई में भी कई लोग हैं जिनको इतनी स्पीड नहीं मिलती होगी, तो अगर ये स्पीड प्रोवाइड कर रहे हैं थ्रू द सैटेलाइट तो अगेन इसके काफ़ी ग्राहक होंगे इन india. अब यहाँ पे आपका एक और क्वेश्चन होगा, तो ठीक है भारत सरकार अपनी तरफ से काम कर रही है, spacex अपनी जगह है, मगर कोई इंडियन प्राइवेट कंपनी नहीं है जो इस तरीके से spacex को टक्कर दे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारतीय ग्रुप कोशिश कर रहा है कि आज के समय ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ मिलकर वन वेब को वापस स्टार्ट करे। वन वेब भी spacex के starlink की तरह ही है। रिसेंटली ये फाइनेंशियल ट्रबल में आ गया था और उसके बाद भारतीय ग्रुप और ब्रिटिश गवर्नमेंट दोनों ने मिलकर इसको परचेज कर लिया। तो वन वेब में भी काफ़ी पॉसिबिलिटी है, काफ़ी इनका बड़ा नेटवर्क है। और इन्होंने रिसेंटली अनाउंस भी किया है कि 2022 तक ये india में सैटेलाइट internet प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल है द इकोनॉमिक टाइम्स का, Bharti's high speed internet from OneWeb satellites in India by 2022। इसके लिए इन्होंने ये कहा है कि कुछ जो हमारी पॉलिसी है space रिलेटेड, उसमें हमें कुछ चेंजेस भी करने होंगे जिससे जो बिजनेस है ये ज़्यादा लुक्रेटिव बन पाए। और I am sure अगर भारती एयरटेल इस टाइप की सर्विस प्रोवाइड करेगा तो मोस्ट प्रॉब्ली रिलायंस भी कुछ ना कुछ इसमें स्टार्ट कर सकता है। और इसमें यह भी पॉसिबिलिटी है कि रिलायंस के थ्रू इसरो को बिलियंस का बिजनेस भी मिल पाए, क्योंकि अगर मान लो रिलायंस भी कहता है कि हमें इसमें एंटर करना है तो ये भी अपनी सैटेलाइट्स लॉन्च करेंगे और सैटेलाइट्स लॉन्च करने के लिए बेस्ट सोर्स है india में इसरो। ना एक और क्वेश्चन सामने ये भी आता है कि जब इतनी सैटेलाइट्स लॉन्च होंगी, क्योंकि starlink ने ये कहा है कि इवेंचुअल हमारा टारगेट है कि दस हज़ार से भी ज़्यादा सैटेलाइट्स हम लॉन्च करेंगे धरती के हर कोने में, चाहे काबुल हो या फिर नब्रास्का हो या फिर ओहायो हो, कहीं भी आप हो, आपको internet मिलेगा फ्रॉम सैटेलाइट। तो ये सब करने के लिए इनको इतनी सैटेलाइट चाहिए होगी, it is a requirement. तो space debris का क्या होगा? डिब्री मतलब जो अंतरिक्ष में मलबा होता है, आज के समय बढ़ता जा रहा है, तो उसका हम क्या करेंगे? तो spacex ने यहाँ पर मैक्सिमम ये कहा है कि देखिए जो हम सैटेलाइट्स लॉन्च कर रहे हैं ये हम कोशिश कर रहे हैं कि एज ऑफ ऑन ऑर्बिट के आसपास हम उसको प्लेस करें और ये रेगुलेटरी और इंडस्ट्रियल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से हम काम कर रहे हैं। कोशिश यह है कि बाकी सैटेलाइट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए और हमारी सैटेलाइट्स काफ़ी छोटी भी हैं, कॉम्पैक्ट भी हैं, तो इनके हिसाब से space debris की इतनी प्रॉब्लम नहीं आने वाली जितना लोग एंटिसिपेट कर रहे हैं। नाउ चलिए वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि व्हेन इसरो वाज एस्टैब्लिश्ड, इसका जो सही आंसर है ये है सी, 15 अगस्त 1969। एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बता दूं कि nasa ने ह्यूमन बींग्स को मून पर भेज दिया था बाय जुलाई 20 1969। तो जब इसरो बना भी नहीं था, nasa ऑलरेडी ह्यूमन बींग्स को मून पर भेज चुका था। तो इसलिए आज के समय इसरो की जो भी अकॉम्प्लिशमेंट्स हैं ये बहुत स्पेशल है, क्योंकि ना सिर्फ यहाँ के लोग nasa से कम बजट पे काम करते हैं, इनकी जर्नी भी nasa से ऑलमोस्ट एक दशक बाद भी स्टार्ट हुई थी। सो इसी नोट के साथ वीडियो खत्म करते हैं। Thanks for listening and as always God bless you all. और आप सब लोग मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं विद माई टेलीग्राम चैनल। यहाँ पे मैं आपको जो भी अपडेट्स हैं, जो भी वीडियोस के लिंक्स हैं, ये सबसे पहले प्रोवाइड करूंगा। So join the Telegram channel.